राधे राधे, कैसे हैं आप सब? बढ़िया बढ़िया ही रहना, मस्त स्वस्थ सुखी एवं सदा खुश रहना और खूब खूब व्यस्त रहना। तो कल शरद पूर्णिमा है, आप सभी लोगों को शरद पूर्णिमासी की हार्दिक शुभकामनाएं। क्योंकि जो कल की पूर्णिमासी होती है ना, यानी कि शरद पूर्णिमा होती है, कहते हैं कि कल का जो चंद्रमा होता है वो सोलह कलाओं में प्रकट होता है, यानी कि सोलह कलाओं को लेके आता है, जो कि उसकी चांदनी अमृत बिखेरती है। तो इसलिए शरद पूर्णिमा का बहुत सारा महत्व बताते हैं हमारे कथावाचक, हमारे पंडित जी, हमारे साधु संत लोग जो भी हैं तो बताते हैं ऐसे। तो इसलिए मैं आप लोगों को बोल रही हूँ। और बहुत से लोग जो हैं मतलब बताते हैं कि जिनको बहुत सारी बीमारियां घेरी होती है, व्याधि होती है, परेशानी होती है शारीरिक, तो उनको बोला जाता है कि आप कल शरद पूर्णिमासी की चांदनी में अगर टहलेंगे ना, चांदनी में दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, आपके पास जितना भी समय है, तो आपके शरीर के लिए बहुत लाभकारी होती है। और एक ये भी बोलते हैं कि कल जो है खीर बना के उसको पूरी रात भर के लिए चांदनी में छोड़, मतलब बाहर रख दें और सुबह उठ के पूरा परिवार मिलके उस प्रसाद को पाएँ सभी लोग। तो उससे मतलब उसमें जो है चांदनी, जो चाँद की चांदनी का प्रकाश जो उस खीर में पड़ेगा, उसकी वजह से वो खीर जो है अमृत रूपी हो जाती है। तो मैंने यहाँ पे लोगों को देखा है, जहाँ मैं रहती हूँ, हमारे आसपास के लोग खीर बना के रात में उसे चांदनी में रख देते हैं, यानी कि चाँद चाँद की चांदनी में रख देते हैं, यानी कि <laughs> खुले में रख देते हैं। तो एक बार मैंने भी रखा था, तो मुझे ऐसा लगा कि जैसे ना दिल्ली में बहुत सारा प्रदूषण होता है और बाहर जैसे बिल्ली का इनका भी डर रहता है, तो मतलब उसको अगर कवर करके रखेंगे, अच्छे से ढक के रख देंगे, तो चांदनी का प्रकाश उसमें कैसे जाएगा। तो कपड़े से ऐसे अच्छे से कस के बांध लेना, और ताकि आ, कोई चीज़ जैसे बिल्ली विल्ली उसको ऐसे अगर खोलना भी चाहेगा उलट पुलट कर देगी, पर उसमें हाथ अपना नहीं डालेगी, पंजा नहीं मारेगी, मुंह नहीं मारेगी। और अगर हो सके तो आप भी खीर बना के चांदनी में रखें और अच्छा रहेगा, क्योंकि हमारे संतजन, हमारे कथावाचक, हमारे साधु संत अगर बोलते हैं तो हमारे सनातन धर्म में बहुत सी बातें ऐसी हैं कि जो प्रमाण के साथ बताई जाती हैं और बहुत अच्छी बातें भी होती हैं, तो हमें ऐसा करना चाहिए। तो खीर का भोग हमारे लड्डू गोपाल के लिए भी और अपने घर में हम जिन्हें भी मानते हैं, अपने इष्ट जी को, सबको खीर का भोग लगाएं। वैसे ही पूर्णमासी को खीर बनानी चाहिए घर में। और आज मैं अपने लड्डू गोपाल के लिए कुछ शॉपिंग करने गई थी, क्योंकि मैंने एक कथावाचक है हमारे बहुत बड़े हैं संत, मतलब बहुत बड़े हैं कथावाचक, तो उन्होंने बताया था, मैंने अचानक ऐसे वीडियो देखी तो बोलते हैं कि अगर आपके घर में लड्डू गोपाल हैं, हो सके तो उनके लिए कल सफ़ेद पोशाक उनको पहनाएं, मतलब पोशाक भी सफ़ेद होनी चाहिए, पगड़ी उनकी सफ़ेद होनी चाहिए, माला जो उनको गले में पहनाएंगे वो सफ़ेद होनी चाहिए, और जो उनका सिंहासन में आप आसन बिछाएंगे तो वो भी सफ़ेद होना चाहिए। जितना आपसे हो सके, जो जितनी भी चीज़ें उनको आप अर्पित करें, उनको पहनाएं, उनको सजाएं, तो वो सारी चीज़ सफ़ेद होनी चाहिए। तो मैंने कहा चलो मैं भी अपने लड्डू गोपाल के लिए आज सफ़ेद रंग की पोशाक लेके आती हूँ। वैसे तो बहुत सारी पोशाक है उनके पास सफ़ेद रंग की, तो वो कॉटन में है ना सर, मतलब गर्मियों में बहुत सारी बार पहना रखी है। तो आज मैंने कहा चलो मैं वैसी वाली लेके आती हूँ। तो मैं लाई हूँ अपने लड्डू गोपाल के लिए एक ये, बहुत ज़्यादा हैवी नहीं लाई क्योंकि हैवी ड्रेस ना बहुत सारी रखी हुई है मेरे लड्डू गोपाल के पास, और यहाँ पर तो वैसे ही बहुत सारी गर्मी रहती है, अब सर्दियों में सर्दी हो जाएगी तो क्या करें, कब पहना है। लड्डू गोपाल की भी मेरी तरह हो गया है, गर्मियों में ज़्यादा गर्मी हो जाती है तो कॉटन के पहनाती हूँ, सर्दियों में सर्दी हो जाती है तो ऊनी ही पहनाती हूँ। तो ये रही पगड़ी, कितनी सुंदर लग रही है ना, देखो बहुत सुंदर लगेगी, बहुत ही सुंदर। तो ये पहनाऊंगी कल अपने लड्डू गोपाल को। और माला लेके आई हूँ मैं एक, और ये माला उनके लिए बड़ी हो जानी है क्योंकि मेरे लड्डू गोपाल छोटे से हैं, तो सबसे छोटी माला जो थी यही थी। तो मैंने कहा चलो ये ले जाती हूँ। और पगड़ी मेरे को सबसे ज़्यादा सुंदर लगी, बहुत ही सुंदर। तो ये पगड़ी ना ऐसे भी मतलब और ड्रेस में भी काम आ जाएगी, जैसे ग्रीन कलर की, पिंक कलर की, गोल्डन कलर की, पीले कलर की, जो भी होंगी सारी उनमें ये पगड़ी उसमें काम आ जाएगी, उसमें इस्तेमाल हो जाएगी। और एक लाई में गोपी चंदन, गोपी चंदन बोलते हैं कि वृंदावन जब जाएं तो वहाँ से लेके आएँ, वहाँ की जो क्वालिटी होती है ना प्योर क्वालिटी में मिलता है, अच्छा होता है। पर जो चंदन था तिलक लगाने का लड्डू गोपाल का, वो थोड़ा सा समाप्त होने वाला था डिब्बे में। मैंने कहा चलो ये ले जाती हूँ। ऐसे घिसने वाला चंदन मेरा बेटा ला रखा है, तो वो क्या होता है ना सुबह जल्दी जल्दी के चक्कर में उसे घिसने में थोड़ा टाइम लगता, तो इसलिए मैंने कहा चलो मैं ये वाला ले जाती हूँ। और जब टाइम होता तो उस समय घिसने वाला चंदन का यूज़ करती हूँ। और एक ड्रेस मैं दिवाली के लिए ला रखी हूँ क्योंकि ड्रेस बहुत सारी है, मैंने कहा चलो एक नया ड्रेस अपने लड्डू गोपाल के लिए ये ले जाऊँ, एक ये लेके आई। और एक लाई मैं परफ्यूम चंदन का, क्योंकि मैं इत्र यूज़ करती हूँ ना अपने लड्डू गोपाल के लिए, इत्र का ही इस्तेमाल करती हूँ। इत्र में मैं मोंगरा का और रोज़ वाला दो खुशबू वाला दो ही लेके आती हूँ। तो आज मैं चंदन वाला ले आई क्योंकि ड्रेस व्रेस जो है ना रखी रहती तो उनमें भी थोड़ा स्मेल सी आ जाती है। जैसे अब ऊनी वस्त्र निकालूंगी तो धो के पहनाऊंगी वैसे, पर थोड़ा ये छिड़क दूंगी तो अच्छी सी खुशबू आ जाएगी। तो ये मेरे लड्डू गोपाल की आज की शॉपिंग है और हो सकता है दिवाली तक ये ड्रेस और ख़रीद लूँ। ऐसे बहुत सारी ड्रेस रखी हुई हैं बहुत ही। तो ये वैसे तो मैं सफ़ेद रंग की पोशाक लेने ही गई थी, लेकिन लालच हो जाता है ना। पर वैसे भी अगर हम अपने लिए दुनिया भर की चीज़ें खरीदते हैं तो अपने लड्डू गोपाल के लिए खरीद ही सकते हैं, तो हम खरीदते रहते हैं बार बार। तो ये है मेरे लड्डू गोपाल की सबसे अच्छी मेरे को लगी पगड़ी, बहुत अच्छी लगी। और आज का लड्डू गोपाल का श्रृंगार मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ कि मेरे लड्डू गोपाल कैसा लग रहा है। बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत बढ़िया लग रहा है, सुंदर लग रहा है, वो दिखाती हूँ आप लोगों को पहले।
मेरा वासु, मेरा केशव, मेरा माधव, मेरा राधा रमन, देखो कितने सुंदर लग रहे हैं। तिलक इनका आज हल्का लगा था ना, तो इसलिए दिखाई नहीं दे रहा है, बहुत हल्का लगा था और बहुत सुंदर लग रहे हैं इनकी पगड़ी। आज मैंने इनको ग्रीन कलर की ड्रेस पहनाई और पीछे से मोर पंख का, और इधर हैं ये मेरे युगल सरकार जो कि नृत्य की मुद्रा में है, मेरी राधा रानी, मेरी वृषभानु सुता। तो आज की वीडियो को भी मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट लाइक शेयर जरूर करना। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे लड्डू गोपाल को राधे राधे बोल दीजिएगा, क्योंकि ये भी राधे राधे बोला। देखो कितना हंसमुख, कितना सुंदर लग रहा है। और मैं इंस्टाग्राम पे भी हूँ, आप मुझे वहाँ भी फॉलो कीजिएगा। कल आती हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री राधे कृष्णा, राधे राधे।
भलु लगदु भलु लगदु भलु लगदु मोहना तेरो हंसी हंसी बचणो रे भलु लग।